Hello Friends, Welcome to Auto Study, Way to Change the Learning of Automobile TVS Motor Company ने BS6 model, TVS Jupiter के आधिकारिक launch से पहले इसकी तक्निकी जानकारी से परदा हटा लिया है आपको बता दें कि company ने इस scooter की कीमतों का एलान पहले ही कर दिया है जिसे तीन models, Standard, ZX और Classic में launch किया जाएगा नई जूपिटर में BS6 compliant 109 CC का single cylinder air cooled engine लगाया गया है जो fuel injection technology के साथ आया है ये engine 5000 RPM पर 7.3 BHP की power और 7500 RPM पर 7.4 Nm का peak talk generate करता है आपको बता दें कि नई जूपिटर की power पिछले model से 0.5 BHP कम है बाकी बदलावों की बात करें तो स्कूटर की battery को seat के नीचे की जगे अब अगले apron पर लगाया गया है जिसके result में नई जूपिटर में 17 लिटर की जगे 21 लिटर का space मिला है स्कूटर के fuel tank को भी 5 की जगे 6 लिटर का बनाया गया है जिससे इसकी range में काफी improvement देखने को मिला है TVS जूपिटर BS6 को लेकर company का दावा है कि इसके mileage में 15% तक की बड़ोतरी हुई है वहीं स्कूटर के total weight में 1 kg तक की बड़ोतरी दर्च की गई है TVS के showrooms पर इस स्कूटर के लिए bookings शुरू कर दी गई है और माना जा रहा है कि अगले एक या दो हफतों में BS6 model जूपिटर की delivery शुरू कर दी जाएगी और अंत में बात की जाए इसकी कीमत की तो नई जूपिटर BS6 के standard model की कीमत 61449 रुपे रखी गई है वहीं इसके ZX model की कीमत 63449 रुपे रखी गई है स्कूटर के top model की एक शूरूम कीमत 66911 रुपे रखी गई है जूपिटर के सभी BS6 variants के पिछले हिस्से में drum brakes दिये गए है इस बात की जानकारी उपलब नहीं है कि भविश्य में company इसके disc brake variant को launch करेगी या नहीं तो दोस्तो नहीं TVS Jupiter BS6 को लेकर आपका कोई भी सुजाव या suggestion हो तो प्लीज हमें comment box section में बता सकते हैं Thanks for watching this video Please like, share and subscribe my channel so that I'll get motivated for making more such lending videos